पिछले ख्लास में हम लोग आये ठीका अनुमेरिकल पे एंड के थे ठीक है ना तुम दोको दिये थे बनाने के लिए और मालूम है तुम लोग बना लिये होगे थीक है वो कोश्चन था ना तुम लोगो डब्लू भी निकालना था ठीक तो डेल्टा टीए फिजिकल तो तो फ लुबी निकालना है इंटो 1,000 है मोलर मास इतलीन ग्लाइकॉल का एड़ कर दिये तो 62 है इंटो क्या है मास ऑफ सॉल्वंट जो है 100 है मेरा एंसर आजाता है 93.3 ग्राम ठीक है ना चलो नेक्स कोशन यह सिबसी बोर्ट का कोशन है तिहां से देखना 45 ग्राम ऑफ इतलीन ग्ला ला लगा देंगे देल्टा तीए फिजिकल टुकेफ इंटो WB इंटो थाजन दिवाइद बाइंब इंटो डबलु ए डिल्टा टीए निकालेंगे दुकेफ यहां पर गिवन है 1.86 और इतलीन ग्लाइकॉल का मास तिया है 45 इंटो थाजन हो गया और मोलर मास इतलीन थाजन है जालवेद विज्वाट कैलवी थे का बीपार्ट में फ्रिजिंग पॉंट ऑफ विजिशन हम लोग जानते है ना प्योड मतलब क्या जिरो डिग्रीं देख जिरो डिग्रीं में तो 273 ठीक है और ज्यादा एक्विड करेंगे तो 273.15 खेंग हो जाता है तो हम लो तो T का एंसर तुम्हारा क्या हो जाएगा 270.90 Kelvin आजाएगा ठीक है तो कोई प्रॉब्लम नहीं तो फर्स्ट में आपको freezing point depression निकालना था freezing point depression हो गया delta Tf second में निकालना था the freezing point of a solution freezing point of a solution तुम्हारा हो गया क्या होता है ती होता है ठेक अब हम लोग नेक्स मूफ करेंगे नेक्स आजाओ नेक्स यह तुम्हारा NCRT का question भी है question number 2.20 है और इंस कभी आया वा question है बहुत important question ठीक है question को ध्यान से जरा सा समझना ठीक है question है 5% solution by mass of a cane sugar in water has a freezing point of 271 Kelvin and freezing point of pure water is 273.15 Kelvin the freezing point of 5% solution by mass of glucose in water is यह option है ठीक है तो सबसे पहले हम लोग डेल्टा Tf निकाल लेंगे क्या निकाल लेंगे डेल्टा Tf ठीक है तो यहां पे T not दिया हो है प्योर का 273.15 T कितना दिया हो है 271 Kelvin तो कितना आजाएगा answer 2.15 Kelvin आजाएगा ठीक है अब सुक्रोस केन सुगर केन सुगर का तो फॉर्म्ला सुक्रोस का हम लोग जानते ना सुक्रोस का C12 H22 O11 ठीक है न तो सुक्रोस का जब हम लोग मोलर मास जोड़ देंगे तो सुक्रोस का मोलर मास जान रहे है कितना आजाएगा 342 आजाएगा 5% पहले सी मतारे 5% मतलग कितना ग्राम फाइब ठीक है न और मास ऑफिस ऑल्वेंट कितना होगा 95 तो यहां डेल्टा टीएफ डेल्टा टीएफ दियावे तो यहां डेल्टा टीएफ निकाल लेंगे क्योंकि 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 निकाल लिए है और डबलू भी तुम्हारा फिर वही 5% है तो 5% मतलग कितना ग्राम हो गया 5 ग्राम इंटु 1000 मोलर मास हम ग्लुकोस का जोड़ देंगे मोलर मास ग्लुकोस का जोड़ देंगे ना इसका फ्रीजिंग पॉंट दिया हुआ है ठीक है ना और इसी में बोलफ को फ्रीजिंग पॉंट वाइफ प्लुकोसीं फॉटेंगे निकाल लियें और यहां से मेरा क्या एक देल्टाट्यफ निकल रहा है ठीक है फिर आगे देखो हम लोग delta tf निकाल लिए delta tf कितना आ गया 4.085 kelvin आ गया फिर हम लोग formula जानते है ना delta tf is equal to t0 minus t जानते है delta tf निकाले में t0 pure 273.15 है तो t निकल जाएगा ना 269.065 ठीक है ना यह option जाएगा ठीक अब चलो next question में move करते हैं next question is a solution of urea in water has a boiling point दिया वा है calculate the freezing point of same solution kf दिया और kb दिया वा है ठीक है तो हम लोग सबसे पहले tb निकाल लेंगे tb क्या है t minus t0 pure 273 boiling point ले लिए t दिया वा है 373.128 दिया वा है तो हम लोग delta tb निकाल लिए और हम लोग जानते है ना delta tb is equal to क्या होता है kb into molality ठीक है तो kb यहां दिया है ना kb 0.52 ठीक है delta tb निकाले में 0.12 तो molality आ जाएगा ना molality कितना आ जाएगा 0.24 यह सबसे board question है ठीक है ना इसको ध्यान से देखना ठीक अब इसके बाद हम लोग यहां से molality निकाल लिए ठीक अब उसके बाद क्या निकालना है freezing point of same solution क्या है same है तो freezing point वाला formula भी तो जान रहे ना delta tb physical to क्या था kf into m तो molality तो 0.24 है और kf कितना था 1.86 मेरा answer कितना आ जाएगा 0.45 Kelvin आ जाएगा ठीक है दो एक्स्रा formula पढ़ेंगे ठीक है NCRT में से numerical नहीं दिया हुआ है पर formula है ठीक है फॉर्मॉला को समझेंगे उसे numerical भी बना लेंगे competition के लिए इंपोर्टन्ट है यह देखो के बी constant का calculation किसका calculation constant का तो kb is equal to r into t not square into m a divided by delta hv delta hv जो है इंथाल्पी औव वैपराइजेशन है into 1000 है ठीक है आर में तो कोई confusion ही नहीं है आर गैस constant है आर का value 8.341 joule per Kelvin पर मोल होता है और calorie में होता है 1.987 calorie per Kelvin पर मोल होता है तो मैंने प्रॉक्स इसको टू लेके बना सकते हो ठीक है तो वहां से हम लोग क्या निकाल लेंगे के भी निकाल लेंगे ठीक तो के भी और के एफ निकालने का यह formula है constant निकालने का formula और हर चीज़ क्लियर है R gas constant T naught पता है प्योड ठीक है ने A में A में A क्या था molar mass of A क्या था solvent ठीक है और enthalpy of vaporization है और cave में है enthalpy of fusion है ठीक है एक बस ध्यान रखना कि cave का जो value है ना वो के बी से मेंसा जादा रहता है ठीक एक और formula है Latin heat of vaporization अगर दिय रहेगा तो Latin heat of vaporization दिया रहेगा तो यहां उपर में molar mass नहीं होगा ठीक है तो आगर यह उपर में molar mass नहीं होगा तो इसका कारण क्या है गया तो जड़ा देख लो Latin heat of vaporization जो है वो molar Latin heat divided by molar mass होगा तो molar mass से जब divide हो रहा है और उपर भी molar mass है तो क्या हो जाएगा तुम्हारा same ही हो गया molar mass और molar mass क्या हो गया दोनों क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा तो formula में molar mass क्या हो जाएगा हट जाएगा ठीक अब question जला देखना calculate the molar depression constant of a solution which has a freezing point 16.6 degrees Celsius and latin heat of fusion है 180.75 joule per gram ठीक है अब formula तो हम लोग जानते है केफ का क्या हो जाएगा R T not square divided by thousand into latin heat of vaporization तो अगर यहाँ पर enthalpy of vaporization रहता तो उपर molar mass रहता पर यहाँ latin heat of vaporization है इसलिए उपर molar mass नहीं है क्योंकि molar latin heat जो है वो molar latin heat divided by क्या होता है molar mass होता है यहाँ इसलिए यह question देदी है कि यह question थोड़ा ध्यान से समझ में आ है R का value दिया हुआ 8.314 T not pure का pure का temperature तुम्हारा इसको Kelvin में change कर दो ठीक है into thousand है और latin heat यहाँ पर दिया हुआ है तो मेरा answer केफ का क्या आ जाएगा 3.86 Kelvin kg पर mol आ जाएगा ठीक है तो यह KB और केफ निकालने का formula है तो इसको थोड़ा ध्यान से देख ले रहा है ठीक अब हम लोग last colligative property में move करेंगे osmotic pressure ठीक है osmotic pressure को ध्यान से समझना है ठीक तो सबसे पहले osmotic pressure का symbol पाई जाता है osmosis किसको बोलते है osmosis तो osmosis है it is the phenomenon of a movement of solvent from solvent site to solution site through a semi-permeable membrane solvent site हो गया lower concentration solution site हो गया higher concentration और किसके थू होगा semi-permeable membrane membrane semi-permeable membrane किसको बोलते हैं जैसे यह एक तरफ मेरा solvent water के वल water है ठीक है न और एक तरफ solution है मतलब water plus sugar है ठीक है और यह है semi-permeable membrane ठीक है तो semi-permeable membrane क्या करेंगा solute इसमें से flow नहीं करेंगा किसको flow करना चाहेंगा solvent इसमें से flow करेंगा ठीक है अब आजाओ osmotic pressure osmotic pressure यह definition है board exam में definition आता है थोड़ा समझना भी है osmotic pressure बोलते हैं the minimum pressure that has to be applied to solution site just to prevent the flow of solvent from solvent site to solution site through semi-permeable membrane solution बोल रहे हैं कि minimum pressure कहां apply करेंगे solution site पर apply करेंगे किसको prevent करने के लिए solvent को flow of solvent को prevent करने के लिए solvent site से solution site ठीक है न तो उसको क्या बोलेंगे osmotic pressure बोलेंगे ठीक है अगर थोड़ा धियान से समझना है तो जड़ा देख लो यह semi-permeable membrane है इधर मेरा water है ठीक है इधर मेरा solution है ठीक तो क्या होड़ा है solvent तो यहां से flow होके solution site में जा रहा है ठीक है तो यहां पे जो pressure हम apply कर रहे हैं ठीक है न जो apply कर रहे हैं जो prevent करेगा flow of solvent from solvent site to solution site उसको हम लोग क्या बोलेंगे osmotic pressure बोलेंगे ठीक है clear है अब चलें नेक्स्ट हम लोग को पढ़ना है reverse osmosis ठीक है reverse osmosis ठीक है reverse osmosis बहुत important है इसको ध्यान से समझना है reverse osmosis किसको कहते हैं तो थोड़ा जड़ा सा इसको देखना ठीक है यहां sea water है और इधर pure water है और यह semi-permeable membrane बनाए ठीक है तो यहां अगर pressure जो apply कर रहे हैं osmotic pressure से यह ज्यादा है तो क्या होगा solvent जो है starts flowing from solution site to solvent site through a semi-permeable membrane membrane pressure अगर osmotic pressure से ज्यादा होगा तो sea water क्या है solution इसमें से क्या flow करने लगेगा solvent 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 किधर जाएगा solvent site में जाएगा ठीक है तो ध्यान से जड़ा इसका definition देखना definition क्या लिखा है if pressure applied to solution site is greater than osmotic pressure then solvent starts flowing from solution site solution site sea water ठीक है ना to solvent site solvent site क्या हो गया fresh water through a semi-permeable membrane ठीक है इसका application कहां देखने को मिलता desalination हो गया और water purified जो आरो में हम लोग यूज करते हैं ठीक अब नेक्स हम लोग बढ़ेंगे numerical की तरफ तो numerical के लिए formula का derivation जैसे हम लोग PV is equal to nRT परे थे ना तो P वहाँ pressure था और यहां पर पाई क्या है osmotic pressure है ठीक है तो vent of theory of dilute solution है तो vent of theory of dilute solution क्या है कि पाई जो है वो directly proportional to concentration है पाई जो है वो directly proportional to temperature है और proportional का sign हटा देंगे तो constant लग जाएगा CRT R यहां पर हम लोग PV is equal to nRT में R gas constant पढ़े थे पर यहां पर यह solution chapter है तो यहां पर जो R है यह molar solution constant है ठीक है C concentration है concentration के मतलब क्या होता है molarity क्या होता है mol by volume होता है और mol को अगर तोड़ दोगे तो mass by क्या हो जाएगा molar mass हो जाएगा अगर numerical हम लोग का pressure अगर ATM में रहा तो R का value ATM में यूज़ करना 0.082 अगर बार में रहा तो 0.083 बार और पास्कल में रहा तो 8.314 into 10 to the power 3 पास्कल यूज़ करेंगे ठीक है एक extra formula है यह किवल यह NCRT में नहीं है only for competition osmotic pressure is equal to hydrostatic pressure होता है πाई is equal to HD G हुआ तुम्हारा H यह increasing level in the tube of unit cross section D density of a solution given रहेगा और G है acceleration due to gravity तो इससे भी हम लोग पाई निकाल सकते है osmotic pressure निकाल सकते है इस formula से हम assignment में question देंगे तुम लोगो अब आजाओ question में NCRT index question है calculate the osmotic pressure in pascal exerted by a solution prepared by dissolving 1 gram of a polymer of molar mass 185 into 18500 in 450 milliliter of water at 37 degree Celsius दिमाग में रखना जब भी osmotic pressure का numerical बनाओगे तो temperature हमेशा किस में रहेगा Kelvin में रहेगा और mass हमेशा किस में रहेगा gram में रहेगा और volume हमेशा किस में रहेगा liter में रहेगा ठीक है तो यहाँ देखो is equal to NRT है मोल यहां क्या है mass by molar mass है तो हम लोग volume जो है volume मेरा मिली लीटर है तो मिली लीटर को लीटर में चेंज किया है तो 450 divided by क्या कि है thousand कि है temperature को किस में चेंज की Kelvin में चेंज किया और Pascal में निकालना है तो Pascal में आर का value क्या था 8.314 into 10 to the power 3 था तो मेरा यहां पाई कालकुलेट हो गया पाई is equal to क्या है 30.976 पासकल आया ठीक है तो फॉर्मला याद रखना है कि पाई is equal to, पाई भी is equal to क्या है एनार्ट जैसे पी वी is equal to अथा Aniahaha क्या है मोल है म मॉल क्या है मास पई मोलर मास है ठीक है ना और हम लोगो मास, मोलर मास जो भी निकालना है इस फॉरमुला से हम लोगो निकल जाएगा एक स्विबसी बोर्ट कोशन आया है ठीक है यह हम दो कोशन करा हैं बस तुम लोगो प्रेसर का यूनिट के बारे में बताने के लिए ठीक है ना एक टॉर को समझाने के लिए एक MMHG को समझाने के लिए तो यह सारा चीज को तुम लोगो दिमाग में रखना है ठीक है, कालकुलेशन थोड़ा ज्यादा है थोड़ा कालकुलेशन ज्यादा है पर बचा लोग करता है तुम लोगो तुम लोगे, ठीक है Assuming the gene fragment is non-electrolyte calculated smaller mass हम बताएं ना मास हमेसा किस में लेना है, gram में लेना है, volume हमेसा किस में लेना है, liter में लेना है, temperature किस में रहना चाहिए, Kelvin में रहना चाहिए और प्रेसर को थोड़ा सा चेक कर लेना है ठीक है न तो यहाँ पे मेरा प्रेसर है 0.335 टॉड है हमको टॉड से इसको हमको किस में जाना है एटीम में जाना है ठीक है न एटीम में मेरा आर का जो वैल्यू है 0.082 इसको यूज करना है तो 1 टॉड is equal to 1 mmHg होता है यह मालूम ह पर पाई ओस्मोटिक प्रेसर जो दियावा है टॉड में दियावा उसको एटीम में चेंज कर लेंगे तो 0.335 को किसे डिवाइट कर देंगे 760 से डिवाइट कर देंगे तो मेरा एटीम में चेंज हो गया वॉल्यूम जो मिली लीटर है उसको हम लोग लीटर में चेंज कर आर रग दिये, आर 0.082 है, टेंपरेचर केल्विन में मोलर मास निकालना है, तो मोलर मास का जो एंसर आएगा, 14176 ग्राम पर मोल आ गया, ठीक है, अब नेक्स कोश्चन हाचा, यह भी सिब्सी बोड कोश्चन, यह भी हम बस प्रेसर का समझाने के लिए तुमको 80 mmHg तौर थ हम जानते हैं, 760 mmHg होता है, तो यहां पर 13.3 mmHg को हमको 80 में बदलना है, तो फिर हम यहां पर क्या करेंगे, 760 से इसको क्या करेंगे, ठीक है, तो जड़ा देखना है, यहां पर हम इसको फिर क्या की है, 760 से डिवाइट किया, वॉल्यम मिली लीटर था, उसको किसमें चे 13963.4 ग्राम पर मोल, ठीक है, नेक्स जो यह टॉपिक बता रहे हैं, बहुत इंपॉर्टन दो बाड़ा चुका है, जब से यह पढ़ा रहे हैं, यह चैप्टर यह टॉपिक को ज़रूर हम बताते हैं, कि ऑस्मोटिक प्रेसर जो मिथड है, वो अधर क्वालिगेटिव प् मेथर इस प्रिफर्ड ओवर अधर कॉलिगेटिव प्रोपर्टीज दू डिटरमाइन दी मॉलिकुलर मास ओफ ए मैक्रो मॉलिकूल ठीक है ना, तो मैक्रो मॉलिकूल का मॉलिकूल मास निकालने के लिए औस्मोटिक प्रेसर मेथर क्यों सबसे इंपॉर्टन है, सबसे बेस मेथर क्यों है, तो देखो, ओस्मोटिक प्रेसर जो मेजरमेंट है, वो रूम टेंपरेचर पे भी मेजर हो जाता है, पहला बात, सेकेड है, तो अधर टू वैल्यू, अधर टू वैल्यू एलिवेशन इन बॉलिंग पॉइंट और डिप्रेशन इन फ्रीजिंग बहुत छो आज़ करने के लिए मैक्रो मॉलिकूस का मॉलिकुलर मास, निक्स्त हम लोग ग्लास में है, और लास्ट टॉपिक जो है वांट आफ फैक्टर उसको ढील करेंगे, तब चैप्टर जाके, अम लोगा क्या होगा, खत्म होगा, ठीक?